भवन निर्माण विभाग का इंजीनियर घूस लेते हुआ गिरफ्तार। बिहार में बुजुर्गों को वैक्सीन की बूस्टर डोज 10 जनवरी से। और बिहार में बूंदाबांदी व तेज हवा से बढ़ी कनकनी। और बिहार के पंचायत वार्ड सचिवों को शीघ्र मिल सकती है खुशखबरी। और राज्य के एक सौ उनचास आईटीआई बनेंगे सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। और बिहार में शिक्षक अभ्यर्थी कर रहे हैं प्रदर्शन, कर रहे हैं नियुक्ति की मांग। और तीन नए नगर निकाय बने, कई अपग्रेड हुए। दिल्ली में आईएमए राष्ट्रीय कार्यकारिणी इकतीस को हर आईटीआई को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने का खर्च होंगे छत्तीस दशमलव चार आठ करोड़। प्रदूषण जांच केंद्र खोलने को मिलेंगे तीन लाख रुपए। पोर्टल पर नाम होगा तभी बूस्टर डोज लगेगी। और इधर ईपीएफओ साइट ठप नहीं हो रही है, नॉमिनी का नाम अपडेट। राज्य को मिलेंगे नए मुख्य सचिव, सुबहानी का नाम आगे। लंबित पेंशन भुगतान के लिए सीएम को लिखा पत्र। और कृषि क्षेत्र में रोजगार के अवसर सृजित करने की जरूरत। बिहार की फैक्ट्रियों में काम करने वाले प्रवासी कामगारों को विशेष मिलेगी सुविधा। और इधर कोकीन बैंक के संचालन के लिए दो दशमलव नौ जीरो करोड़ का प्रस्ताव। सिलेंडर विस्फोट में एक ही परिवार के पांच बच्चों की मौत। फैक्ट्री में मैनेजर के पिता को पुलिस ने उठाया। अठारह जिलों में आज और कल शीत दिवस का अलर्ट। और मौसम के बदलते मिजाज और कोरोना के बढ़ते बढ़ने के कारण एक बार फिर हो सकते हैं बिहार में स्कूल बंद। इंडो नेपाल के बीच रोटी बेटी के संबंध को जानेंगे प्रशिक्षु आईएएस। तीन माह के अंतराल पर दो बच्चे को दिया जन्म। और इधर पेट्रोल छिड़क घर में आग लगा दी पति पत्नी झुलसे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad के खास कार्यक्रम सुबह सवेरे। सुबह सवेरे में हम खबरों को लेते हैं अखबारों के पन्नों से। अखबारों में क्या छपा है और क्या है आपके लिए काम की खबरें। तमाम खबरों को बताने से पहले आपसे कहना है कि अगर हमारे इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर ले, अगर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। इधर देखिए, बिहार में शिक्षक अभ्यर्थी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी नियुक्ति की मांग कर रहे हैं, नियुक्ति पत्र की मांग कर रहे हैं, लेकिन अब तक उन्हें नियुक्ति पत्र नहीं मिला है। उनका कहना है कि जब तक हमें नियुक्ति पत्र नहीं मिलता है तब तक हम लोग का आंदोलन जारी रहेगा। और इधर मौसम का मिजाज बदला है। 18 जिलों में आज और कल शीत दिवस का अलर्ट जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सिवान, सारण, गोपालगंज, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पटना, गया, शेखपुरा, नालंदा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद में बारिश और मेघ गर्जन की स्थिति रहेगी।
इन जिलों में 29 और 30 दिसंबर को शीतलहर, शीत दिवस की स्थिति रह सकती है। राज्य के कई हिस्सों में जहां मंगलवार को धूप कुछ देर के लिए निकली तो पटना में भी दिन में धूप और गर्मी होने से लोगों में ठंड और कनकनी महसूस की। मौसमविदों के मुताबिक पटना में बुधवार को बारिश के आसार हैं, यानी कि एक दिन के लिए फिर से मौसम का मिजाज 29 और 30 के लिए बदला है। आपको बता दें कि मौसम का मिजाज इन दिनों बिहार में बदला हुआ है। बिहार में बूंदाबांदी और तेज हवा से कनकनी बढ़ गई है। सुबह में बारिश का मौसम सिस्टम सक्रिय हो गया है। इसके प्रभाव से ठंड में बढ़ोतरी हो, होगी। मंगलवार की शाम राज्य के पटना, गया, औरंगाबाद, भभुआ, रोहतास, जहानाबाद, अरवल जिले में बूंदाबांदी भी हुई। और इधर एक बार फिर से स्कूल बंद होने के आसार दिखने लगे हैं। जहां कनकनी लगातार ठंड बढ़ रही है, उसके मद्देनजर भी स्कूल बंद होने की संभावना है। दूसरी ओर कोरोना के बढ़ते मरीजों की संख्या के अनुसार एक बार फिर से बिहार में स्कूल बंद जल्द होने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि इसको लेकर विभागीय कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, कोई आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि नहीं हुई है। लेकिन जिस प्रकार से कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ रही है, संक्रमण बढ़ रहे हैं, उसके हिसाब से कहा जा रहा है कि शीघ्र ही फिर से एक बार सरकारी और निजी विद्यालय बंद हो सकते हैं। और इधर मौसम के बदले मिजाज के अनुसार भी ये अनुमान लगाया जा रहा है कि बच्चों के स्वास्थ्य को ख्याल में रखते हुए स्कूल बंद किए जा सकते हैं। लेकिन अभी फिलहाल किसी प्रकार की नोटिस नहीं जारी की गई है। हालांकि स्कूलों के टाइम में कुछ परिवर्तन भी जहां कहीं किया गया है। और इधर कलंक के खिलाफ अभियान जारी है, शिकंजा कसा जा रहा है। भवन निर्माण विभाग का इंजीनियर घूस लेते गिरफ्तार हुआ है। भवन निर्माण विभाग के उच्च न्यायालय भवन प्रमंडल में कार्यरत कार्यपालक अभियंता राजेश कुमार मंगलवार को निगरानी के हत्थे चढ़ गए। ठेकेदार को 80 लाख बिल भुगतान करने के बदले 10 फीसदी यानी 8 लाख रुपए घूस घूस मांगे जाने के आरोप में निगरानी अन्वेषण ब्यूरो ने धावा दल के कार्यपालक अभियंता को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया। इसके बाद अभियंता के यहां हुई छापेमारी में 1 करोड़ से अधिक का सोना, 3 लाख नकदी और 27 लाख बैंक में जमा के अलावा जमीन जायदाद के कागजात भी बरामद किए गए हैं। कलंक के खिलाफ बिहार में अभियान फिलहाल जारी है। और इधर बिहार में पंचायत वार्ड सचिवों के लिए शीघ्र एक ऐसा अनुभव प्राप्त होगा, यानी कि खुशखबरी नए साल में मिल सकता है कि वह फिर से अपने पद पर बरकरार रह सकते हैं। हालांकि चिट्ठी का कुछ लोगों ने कहा है कि चिट्ठी में यह कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है कि वार्ड सचिवों को हटा दिया जाए। अब देखना यह होगा कि पंचायती राज विभाग अंतगतवा क्या फैसला देती है, सरकार इस पर क्या करती है। जहां तक आपको बता दें कि बीते 27 दिसंबर को वार्ड सचिवों ने पटना में जो प्रदर्शन किया और पुलिस की तरफ से लाठियां चटकाई गई और वार्ड सचिवों की तरफ से पत्थरबाजी जो की गई, उसको लेकर पटना रण क्षेत्र बना रहा, जिसको राष्ट्रीय मीडिया ने भी भरपूर रूप से कवर किया। हालांकि यह पूरे राज्य में चर्चा का विषय बना हुआ है। लेकिन दूसरी ओर हम आपको बता दें कि एक तरफ जहां पंचायत सचिव जो हैं, पंचायत वार्ड सचिव जो हैं पटना की धरती पर प्रदर्शन कर रहे हैं, वहीं इधर पंचायतों में शपथ ग्रहण के बाद अब क्रियान्वयन समिति के गठन को लेकर प्रक्रिया भी तेज होने लगी है। अगर एक दो दिनों के अंदर अगर फैसला नहीं आता है तो निश्चित तौर पर नए सचिवों की चयन भी शुरू हो जाएगा और फिर सरकार के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं और वार्ड सचिवों की नौकरी खतरे में पड़ सकती है। तो अब देखना यह होगा कि सरकार इस पर किस प्रकार से फैसला लेती है। लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार वार्ड सचिवों को शीघ्र ही खुशखबरी मिलने वाली है। इधर आपको बता दें कि बुजुर्गों में, बिहार के बुजुर्गों में वैक्सीन की बूस्टर डोज 10 जनवरी से दिए जाएंगे। 60 से अधिक उम्र के बुजुर्गों को कोरोना टीके की बूस्टर डोज देने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बिहार में 10 जनवरी से गंभीर रोगों से ग्रसित 60 से अधिक उम्र के बुजुर्गों को कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज दी जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने इसके लिए अपनी तैयारी शुरू कर दी है। राज्य में 60 से अधिक उम्र के करीब 17 लाख बुजुर्गों को इस श्रेणी के तहत बूस्टर डोज दिए जाएंगे। तीन नए निगर, नगर निकाय बने, कई हुए अपग्रेड। राज्य में तीन नए नगर निकाय बनाए गए हैं, वहाँ वहीं सात नगर निकायों को उत्क्रमण किया गया है। दो नगर निकायों का क्षेत्र विस्तार और सात के क्षेत्र के नाम में संशोधन भी किया गया है। और आपको बता दें कि दिल्ली में आईएमए कार्यकारिणी, राष्ट्रीय कार्यकारिणी इकतीस को और पाँच हजार चिकित्सक होंगे इसमें शामिल। हर आईटीआई को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने का पर खर्च होंगे छत्तीस दशमलव चार आठ करोड़ रुपए। टाटा टेक ग्लोबल औद्योगिक पार्टनर को एक साथ लाएगी और प्रदूषण जांच केंद्र खोलने को मिलेंगे तीन लाख रुपए। उच्चतर शैक्षणिक योग्यता को भी मिलेगी प्राथमिकता। पोर्टल पर नाम होगा तभी बूस्टर डोज मिलेगी, यानी कि कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत कोरोना टीका की पहली और दूसरी डोज के खुराकें ले चुके व्यक्तियों का, जिनका नाम व मोबाइल नंबर कोविड पोर्टल पर अंकित रहेगा, उन्हें ही टीके की बूस्टर डोज दी जाएगी। राज्य को मिलेंगे नए मुख्य सचिव, सोबानी का नाम आगे। राज्य को 1 जनवरी 2022 से नए मुख्य सचिव मिलेंगे। मौजूदा मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण इकतीस दिसंबर को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। नए मुख्य सचिव कौन होंगे, इस पर चर्चा कई दिनों से चल रही है। विकास आयुक्त आमिर सुबहानी का नाम इसमें सबसे आगे चल रहा है। इनका कार्यकाल अप्रैल 2024 तक है। और इधर हम आपको बता दें कि लंबित पेंशन भुगतान के लिए सीएम को लिखा पत्र, कृषि क्षेत्र में रोजगार के अवसर करने की जरूरत है। और ईपीओ, ईपीएफओ में साइट पर नाम ठप, ईपीएफओ साइट जो है उसका ठप हो गया है, नहीं हो रहे हैं नॉमिनी के नाम दाखिल उसमें, यानी कि फिर से आगे डेट बढ़ाने की लोगों की मांग शुरू हो गई है। और इधर अब आपको बता दें कि फैक्ट्री मैनेजर के पिता को पुलिस ने उठा लिया है। और बिहार में एक बार फिर से मौसम बदला है और लगातार बदलाव हो रहे हैं, ठंड बढ़ रहे हैं। तो फिर हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए अपना चैनल। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।